तो कोई भी ये बात नहीं कर रहा कि आज जावेद और नासिर को किसने मारा, और जो भी बात कर रहा है उसे देशद्रोही बता रहे हैं।
हम्म हम्म।
आज ये भारत का ये दुर्भाग्य है कि एक गाय के नाम पे मुसलमान मारे जा रहे हैं, गाय के नाम पे दलित मारे जा रहे हैं और पशु के नाम पे इंसान मारे जा रहे हैं। मुस्लिमों की चुप्पी, ये राजनीतिक जो चुप्पी है मुस्लिमों की, वो कहीं ना कहीं अत्याचार को व्यक्तिगत सोच है कि भारत का मुस्लिम इस वक्त डरा हुआ है, उसे लगता है कि वो बोलेंगे तो उनके ऊपर बुलडोजर चला दिया जाएगा। जुनैद और नासिर के जो हत्यारे हैं उन्हें सरकारी सरकार सुरक्षित करके सरकारी दामाद बनाकर उन्हें जो है महामंडित करेगी और ये दिखाएगी कि ये भारत के अंदर जो है जो जो राष्ट्र ये बनाने वाले हैं उस राष्ट्र के जो है सूत्रधार बनेंगे। अभी तक नासिर और जुनैद को ये न्याय की जो बात है वो बेमानी इसलिए मानता हूँ क्योंकि पहले भी कई लोगों की मॉब लिंचिंग हुई है, वह यहाँ भी हुई है और उत्तर प्रदेश में भी हुई है। और
मेवात में एक घटना घटी और उस घटना में दो लोगों को जिंदा जला दिया गया। गौ रक्षा को लेकर पूरा मामला था और मोनू मानेसर उसमें नाम एक उभर कर आया था। अभी तक उन लोगों की गिरफ्तारी नहीं हो पाई है। पूरे देश में इस घटना को लेकर एक आक्रोश व्याप्त है। एक समुदाय गिरफ्तारी की मांग कर रहा है, लेकिन सरकार अभी कहीं ना कहीं उससे पीछे छुड़ाने की कोशिश कर रही है। क्या कहेंगे पूरे मामले को कैसे देखते
देखिए, जो इस घटना की आप बात कर रहे हैं, मुझे नहीं पता किस शख्स की आप बात कर रहे हैं, परंतु मुझे ये पता है कि जुनैद और नासिर नाम के दो लोगों को जलाकर मार दिया गया और जलाकर मारने से पहले उनको बहुत मारा गया और उन्हें एक थाने ले जाया गया। उस थाने में जब पुलिस ने उनको नहीं बचाया और उसके बाद में उनकी गाड़ी को आग लगा दी गई, उसके बाद किन्हीं लोगों का नाम जो है उस में आया। अब सवाल देखिए, जब जम्मू के अंदर रेप होता है किसी भी लड़की का तो सड़कों पर जुलूस निकलता है, और इस हत्याकांड में जहां दो मुस्लिम हत्या, जो जहां दो युवा लोग मारे गए, इसमें पंचायत होती है, बहुत बड़ी पंचायत होती है, और उस पंचायत में बुलाकर पुलिस के अधिकारियों को धमकाया और डराया जाता है। उसके अलावा जब आप कह रहे हैं कि इसमें कानूनी रूप से क्या, आप ये देखिए कि सारी न्यूज़ चैनल, सारे मेन स्ट्रीम बिकाऊ जो मीडिया चैनल है उनके पास जो है मोनू मानेसर लाइव आकर बात कर रहा है, परंतु पुलिस के पास वो आ, उनका लिंक नहीं हो रहा।
हम्म
अब ये देखिए कि चलो आप हो सकता है कि निर्दोष हो, हो सकता है आप निष्पक्ष हो, पुलिस देखिए कि भारत की पुलिस किस प्रकार कार्य कर रही है। अगर यही काम कोई SC ST और या या कोई मुस्लिम कर देता ना तो ये इसे कब्र में से भी निकाल के लिया थे, परंतु यहाँ देखिए कि मेन स्ट्रीम में उसे हीरो बनाया जा रहा है कि भाई हाँ इसने जो काम किया बहुत बढ़िया किया है और जो सरकार है इसे फंसा रही है, परंतु कोई भी ये बात नहीं कर रहा कि आज जावेद और नासिर को किसने मारा, और जो भी बात कर रहा है उसे देशद्रोही बता रहे हैं।
हम्म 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 हम्म
आज ये भारत का ये दुर्भाग्य है कि एक गाय के नाम पे मुसलमान मारे जा रहे हैं, गाय के नाम पे दलित मारे जा रहे हैं और पशु के नाम पे इंसान मारे जा रहे हैं। और जब अब मैं आपको एक बात बता दूं कि जब सियाटल के अंदर एंटी कास्ट लॉ जब बनाते हैं तो ये लोग जो है मातम वो जो विलाप करते हैं और ये कहते हैं कि अमेरिका में जो जातिवाद के खिलाफ कानून हो गया। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जो जो भी ये मेवात की घटना है ये घटना दुर्भाग्यपूर्ण पूरे भारत के लिए है।
हम्म हम्म। अच्छा, इसमें एक सबसे बड़ी बात यह है क्योंकि ये जो मामला है जहाँ घटना घटी है वो राजस्थान में आता है, ऐसे में राजस्थान के अंदर कांग्रेस की सरकार है, तो वहां पर कांग्रेस की सरकार, कांग्रेस भी इस मामले को लेकर घेरे में आ गई है।
देखिए, आप लोगों के साथ समस्या यही है, समस्या यही है कि आपको लगता है कांग्रेस और बीजेपी जो अलग अलग है, परंतु मैं आपको बता दूं कांग्रेस और बीजेपी SC ST OBC के खिलाफ एक है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर आपको लगता है कि कांग्रेस की सरकार इंदर मेघवाल या जितेंद्र मेघवाल के लिए लड़ेगी तो आपकी गलतफहमी है।
हम्म।
अगर आपको ये लगता है कि कांग्रेस की सरकार दुलीना कांड पर बोलेगी तो ये आपकी गलतफहमी है। अगर आपको ये लगता है कि कांग्रेस की सरकार जो है वो बथानी टोला पर बोलेगी, फूलपुर बातें पर बोलेगी या खैरलांजी कांड पर बोलेगी तो आपके लिए बेमानी है ये चीज़ें समझनी। और अगर आप ये सोचते हो कि अगर राजस्थान की सरकार में कांग्रेस की सरकार है और हरियाणा के अंदर जो भाजपा की सरकार है तो ये सरकार मिलकर न्याय दिला देंगी, ये तो देखिए मैं आपको एक बात बता दूं, उन्नीस सौ चौरासी के अंदर मेरठ के अंदर जो है मुस्लिमों को सरेआम गोली मारी गई थी, शायद आपको ये बात ना पता हो।
हम्म।
उसके अलावा जितने जब दंगे हुए, जब बाबरी मस्जिद का कांड हुआ तो सेंटर में भी कांग्रेस की सरकार थी। और मैं आपको और बात ये बता दूं कि आज जब जो, जो, जो नासिर और जुनैद मारे गए हैं, ये दो दो मुस्लिम लोग मारे गए हैं, अगर कांग्रेस की सरकार चाहे तो जो आरोपी है उन्हें 24 घंटे के अंदर पकड़ सकती है, परंतु उनकी चुप्पी कहीं ना कहीं सहमति है, मूक सहमति है। मैं आपको बता दूं, जब आप कहते हैं कि आ, कांग्रेस की सरकार है, तो कांग्रेस वो सरकार है जो मुस्लिम आज़ादी के समय जो है 600 रियासत का राजा था, आज एक रियासत का राजा भी नहीं है, वो सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस के कारण है। अगर सच्चर कमेटी की रिपोर्ट अगर आप पढ़ेंगे और इस भारत के अंदर जो मुस्लिम जो आज़ादी के समय जो पच्चीस परसेंट था और आज एक परसेंट भी नहीं है, वो कांग्रेस की देन है। और अगर आपको ये लगता है कि अगर राजस्थान की कांग्रेस की सरकार दलित और मुस्लिम हितों पर बोलेगी तो ये बात भूल जाओ, इन्हें नौटंकी करना आता है। और मैं आपको एक बात बता दूं कि भारत जोड़ो जो इनकी एक यात्रा निकली थी, उस यात्रा में कश्मीर से कन्याकुमारी तक जो इनके युवराज है वो मंदिर गए और मस्जिद गए, वो परंतु वो किसी भी बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की स्टैचू या मूर्ति पर नहीं गए, क्योंकि उन्हें पूरे भारत के अंदर वो कभी नजर ही नहीं आई। तो जब आप ये कहते हैं कि हरियाणा के अंदर कांग्रेस की सरकार है, तो भैया मैं आपको एक बात बता दूं कि मुस्लिमों पे और दलितों पे अगर सबसे ज्यादा अत्याचार हुआ है तो वो कांग्रेस की सरकार में हुआ है। क्योंकि साहब काशीराम जब कहते थे एक साथ सांपनाथ है, दूसरा नागनाथ है, तो अगर आप ये लगते हो कि हरियाणा की सरकार, राजस्थान की सरकार, तो आप जो इस क्षेत्रीय भेदभाव को मिटाकर भारत की सरकार की आप बात करेंगे तो ये भारत की सरकार है।
तो ये, ये हमेशा से रहा है कांग्रेस मुस्लिम हितैषी मानी जाती है और इस तरह का एक प्रोपेगेंडा भी चलाया जाता है, तो क्या लगता है कि न्याय मिल पाएगा नासिर और जुनैद को?
देखिए, अभी तक नासिर और जुनैद को, खैर मैं ये न्याय की जो बात है वो बेमानी इसलिए मानता हूँ क्योंकि पहले भी कई लोगों की मॉब लिंचिंग हुई है, भाई यहाँ भी हुई है और उत्तर प्रदेश में भी हुई है, और और तो और एक इंस्पेक्टर जो मुस्लिम इंस्पेक्टर थे वो उन्हें हाँ उन्हें भी मार दिया गया था।
हम्म।
तो अगर आप ये सोचते हो कि मुस्लिमों को और शेड्यूल कास्ट को न्याय बहुत आसानी से आज के समय में मिल जाएगा तो नहीं मिलेगा। दूसरी बात, आपको लगता है कि अगर जुनेद और नासिर को मिलेगा तो मैं आपको एक बात बता दूं, फूलन देवी को जिस हत्यारे ने मारा उसको आज महामंडित किया जा रहा है। फूलन देवी को जिस हत्यारे ने मारा उसको महामंडित किया जा रहा है और उसी प्रकार जुनेद और नासिर के जो हत्यारे हैं उन्हें सरकारी सरकार सुरक्षित करके सरकारी दामाद बनाकर उन्हें जो है महामंडित करेगी और ये दिखाएगी कि ये भारत के अंदर जो है जो जो राष्ट्र ये बनाने वाले हैं उस राष्ट्र के जो है सूत्रधार बनेंगे।
तो क्या मुस्लिमों की चुप्पी ये बात तय करती है कि नासिर और जुनैद वाकई में गो तस्कर थे, उनके साथ जो हुआ वो, क्योंकि अभी उस तरह से कोई मामला या प्रोटेस्ट इस तरह से खुलकर भी नहीं आया।
देखिए, मैं, मैं, मुझे ऐसा लगता है, मेरी व्यक्तिगत सोच है कि भारत का मुस्लिम इस वक्त डरा हुआ है, उसे लगता है कि वो बोलेंगे तो उनके ऊपर बुलडोजर चला दिया जाएगा। आप ये देखिए कि caa nrc जो दिल्ली से जो एक आंदोलन शुरू हुआ, उस आंदोलन में बहुत लोगों का दमन किया गया, बहुत लोगों के मारे गए और जब दंगे हुए तो जिसने मुस्लिमों पे गोली चलाई उसे तो इन्होंने हीरो बना दिया, परंतु मुस्लिमों के जितने लोगों को इन्होंने आरोपी बनाया वो आज तक जेल में जेल के अंदर है। दूसरी बात, इस मामले के अंदर जो भारत सरकार है उसका जो रवैया है वो मुस्लिमों के प्रति जो है वो व्यवहारपूर्ण है, दुर्व्यवहार दुर्व्यवहारपूर्ण है, क्योंकि मुस्लिम जो है आ, सही बात है कि मुस्लिम हर अत्याचार के खिलाफ लड़ता है, परंतु मुस्लिमों की चुप्पी, ये राजनीतिक जो चुप्पी है मुस्लिमों की, वो कहीं ना कहीं इस अत्याचार को बढ़ाएगी।
इस वीडियो में कही गई सभी बातें वक्ता की अपनी राय है, जिसकी पुष्टि हम या हमारा चैनल नेशन टाइम नहीं करता।